Hello friends, Samsung की तरफ से अब हमें बहुत ही जल्दी Samsung Galaxy A50s देखने को मिलेगा और एफोन officially launch भी हो चुका है और इसी के साथ ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 48MP का टिपल डियार कैमरा का सेट अप और उसी के साथ ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 32MP का सेलफी कैमरा और इन डिस्पले फिंगर्टमेंट स्कैनर तो फेंट्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Samsung Galaxy A50s के बारे में और जानेंगे इस फोन की डिजाइन के बारे में इसमें क्या क्या सब्सक्राइब मिलने वाला है इस फोन की प्राइस क्या होने वाला है और लांच डेट के बारे में तो फेंट्स अगर आप लोग भी जानना चाते है Samsung Galaxy A50s के बारे में तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखिए तो फेंट्स लेट्स केट स्टार्टेड तो फेंट्स सबसे पहले अगर बात किया जाए इस फोन की डिजाइन के बारे में तो यहाँ पर आपको मिलने वाला है 6.4 इंचिस के Full HD Plus डिस्पले जो कि एक Super AMOLED पैनल और U-Save NOS के साथ आने वाला है और इसी के साथ ही यहाँ पर आपको मिलने वाला है इन डिस्पले Fingerprint स्कैनर और फेंट्स जैसा कि हम लोग जानते है कि Samsung की फोन की डिस्पले के सामने किसे भी Company का डिस्पले नहीं चलता है और इसी के साथ ही फेंट्स अगर बात किया जाए इस फोन की बैक पैनल की तो बैक पैनल में यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है ग्लास्टिक बैक जो की glossy gradient finishing के साथ आने वाला है और इसी के साथ ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा टिपल रेयर कैमरा का सेटप उसके बाद फेंट्स बात आती है कैमरास की तो fans यहां पर rare side में आपको देखने को मिलने बाला है triple rare camera का setup जिसका main sensor आपको देखने को मिलेगा 48MP का और यहां पर आपको Samsung GM1 का sensor भी देखने को मिलने बाला है उसी के साथ ही यहां पर आपको दूसरा sensor देखने को मिलेगा 8MP का एक Ultra Wide Lens और तीस्टा सेंसर देखने को मिलेगा 5MP का एक Depth Sensor उसी के साथ ही फेंच अगर बात किया जाए इस फोन की फोन कैमरा के बारे में तो फोन कैमरा में यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है 32MP का एक सेल्फी कैमरा और आप बात कर लेते हैं इस फोन की पोसेशर की तो पोसेशर में यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है Exynos 9610 का पोसेशर और इसी के साथ ही यहाँ पर आपको मिलेगा Android Pie का सपोर्ट जो की Samsung की खुद का UI, One UI के साथ आने वाला है इसी के साथ ही फेंड्स अगर बात किया जाए इस फोन के बैटरी के बारे में तो बैटरी में यहाँ पर आपको मिलने वाला है 4000 एमेज के एक बड़ी बैटरी जो की first charging के साथ आएगा जिसके थूरू आप अपने फोन को बहुत ही quick charge कर पाएंगे और इसी के साथ ही यहाँ पर आपको मिल जाएगा 3.5 mm का एक headphone jack और USB Type-C port और इसी के साथ ही यहाँ पर आपको 15 watt का voice charger box के अंदर ही मिल जाएगा तो फाइनली फेंड्स बात आती है इस फोन की price और launch rate की तो फेंड्स इस फोन का जो 4GB 64GB वाला variant है उसका price होने वाला है 20,000 के अंदर और उसी के साथ ही फेंड्स अगर बात किया जाए इस फोन की launch rate के बारे में 32 Megapixel का selfie camera और एक काफी powerful processor इन display fingerprint sensor तो फेंड्स अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको 20,000 के अंदर Samsung की तरब से काफी अच्छा option मिल जाता है तो फेंड्स एटी Samsung Galaxy A50s की price इस परिपिकरिशन और launch rate के बारे में कुछ जानकारी फेंड्स अगर आपके पास कोई भी question है इस phone के regarding तो अपनी जे comment करके पूछ सकते हो फेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को like, share and channel को ज़रूर subscribe करे Thanks for watching